हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका कक्षा 10 सामाजिक विज्ञान के 2 नंबर वाले सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर सीरीज में। दोस्तों 2 नंबर वाले जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं वो हम इसकी एक वीडियो कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें से हम लगभग 28 क्वेश्चन कवर, कवर कर चुके हैं। 28 यानी कि 28 वाला क्वेश्चन हम कवर कर चुके हैं, जिसका नाम है वीटो निषेधाधिकार क्या, क्या अर्थ है, है ना। यहाँ तक हम कवर कर चुके थे। आज हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं 29वें नंबर से, और क्वेश्चन नंबर 29 है हमारा। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 29 है, अफ्रीका में रिंडरपेस्ट का आना पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ओके, तो इसका आंसर हम देखते हैं ध्यान से। देखिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर है अफ्रीका में रेंडर पेस्ट का आना। नंबर 1 इसमें क्या है, अफ्रीका में रेंडर पेस्ट नाम की बीमारी सबसे पहले 1880 के दशक के आखिरी सालों में दिखाई दी। मवेशियों में प्लेग की तरह फैलने वाली इस बीमारी से लोगों की आजीविका और स्थानीय अर्थव्यवस्था पर गहरा प्रभाव पड़ा। दूसरा है, उस समय पूर्वी अफ्रीका में इरिट्रिया पर हमला कर रहे इतालवी सैनिकों का पेट भरने के लिए एशियाई देशों से जानवर लाए जाते थे। यह बीमारी ब्रिटिश आधिपत्य वाले एशियाई देशों से आए उन्हीं जानवरों के जरिए यहाँ पहुँची थी। और तीसरा पॉइंट आता है इसमें, अफ्रीका के पूर्वी हिस्से से महाद्वीप में दाखिल होने वाली यह बीमारी जंगल की आग की तरह पश्चिमी अफ्रीका की तरफ बढ़ने लगी और फिर 1892 में यह अफ्रीका के अटलांटिक तट तक जा पहुंची। 5 साल बाद यह कैप अफ्रीका धुर दक्षिणी हिस्सा तक भी पहुंच गई। रेंडर पेस्ट ने अपने रास्ते में आने वाले 90% मवेशियों को मौत की नींद सुला दिया। यानी कि यह बीमारी मवेशियों को आती थी और बहुत बुरी तरीके से, यानी कि प्लेग की तरह यह बीमारी फैली थी। ओके, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, चटनी म्यूजिक क्यों और कहाँ लोकप्रिय था? इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर है त्रिनिदाद और युगाना सॉरी गुयाना में मशहूर चटनी म्यूजिक भी भारतीय प्रवासियों के वहां पहुंचने के बाद सामने आई रचनात्मक अभिव्यक्तियों का उदाहरण है। सांस्कृतिक समागम के ये स्वरूप एक नई वैश्विक दुनिया के उदय की प्रक्रिया का अंग थे। यह ऐसी प्रक्रिया थी जिसमें अलग-अलग स्थानों की चीज़ें आपस में घुल मिल जाती थी, उनकी मूल पहचान और विशेषताएं गुम हो जाती थी और बिल्कुल नया रूप सामने आता था। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आपको पूरे अच्छे से याद कर लेना है, इनसे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। मैं ये आपको श्योर करता हूँ कि आप अगर इनको अच्छे से याद कर लेते हो तो आपकी एक भी नंबर का क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ठीक है, और दोस्तों हाँ, वीडियो को लाइक जरूर करते जाना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना जो नया है। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है 31, चैम्बर ऑफ कॉमर्स क्या था? दोस्तों इसका आंसर है 19वीं सदी के आखिर तक देश के विभिन्न क्षेत्रों के व्यवसायी मिलकर चैम्बर ऑफ कॉमर्स बनाने लगे थे ताकि सही तरह से व्यवसाय कर सकें और सामूहिक चिंता के मुद्दों पर फैसला ले सकें। क्वेश्चन नंबर 32 है, भारत में कौन-कौन से मुख्य पूर्व औपनिवेशिक बंदरगाहों से समुद्री व्यापार चलता था?
दोस्तों इसका आंसर है गुजरात के तट पर स्थित सूरत बंदरगाह के जरिए भारत खाड़ी और लाल सागर के बंदरगाहों से जुड़ा हुआ था। कोरोमंडल तट पर मछलीपट्टनम और बंगाल में हुगली के माध्यम से भी दक्षिण पूर्वी एशियाई बंदरगाहों के साथ खूब व्यापार चलता था। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे से लिख लेना। अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सेठ हुकुमचंद सॉरी जमशेद जी जीजी भोए कौन थे और नेक्स्ट है सेठ हुकुमचंद कौन थे, इन दोनों का आंसर देखिए। इसका आंसर है देखिए जमशेद जी जीजी भोए कौन थे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे से याद कर लेना। जीजी भोई एक पारसी बुनकर के बेटे थे। अपने समय के बहुत सारे लोगों की तरह उन्होंने भी चीन के साथ व्यापार और जहाजरानी का काम किया था। जहाजरानी का मतलब होता है पानी के जहाज वाला, है ना। उनके पास जहाज़ों का विशाल बेड़ा था। अंग्रेज और अमेरिकी जहाज कंपनियों के साथ प्रतिस्पर्धा के कारण 1850 के दशक तक उन्हें सारे जहाज बेचने पड़े। और नेक्स्ट क्वेश्चन है सेठ हुकुमचंद कौन थे? तो सेठ हुकुमचंद 1917 में कलकत्ता में देश की पहली जूट मिल लगाने वाले मारवाड़ी व्यवसायी थे, जिन्होंने चीन के साथ व्यापार किया था। यानी कि इन्होंने 1917 में कलकत्ता में पहली जूट मिल लगाई थी। ओके, और ये मारवाड़ी थे यानी कि राजस्थानी। अगला क्वेश्चन है निरंकुशवाद से क्या अर्थ है? इसका आंसर है निरंकुशवाद राजकाज की ऐसी व्यवस्था है जिसमें किसी एक व्यक्ति को संपूर्ण शक्ति प्राप्त हो और उस पर ना कानूनी पाबंदी लगी हो ना ही संवैधानिक। यानी कि ऐसा व्यक्ति जिसकी जिसके राज्य की सारी पावर उसी के हाथ में हो, उसको निरंकुशवाद कहते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर छत्तीस है उलमा व फतवा से क्या आशय है? दोस्तों इसका आंसर है उलमा इस्लामी कानून और शरिया के विद्वान उलमा कहलाते थे। फतवा अनिश्चय या असमंजस की स्थिति में इस्लामी कानून जानने वाले विद्वान सामान्यतः मुफ्ती के द्वारा की जाने वाली वैधानिक घोषणा है। यानी कि फतवा यानी कि जो इस्लाम के खिलाफ कुछ भी काम करता है तो उसके खिलाफ फतवा जारी किया जाता है। और उलमा कौन होते हैं? जो इस्लाम कानून के जानकार होते हैं। ओके, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गुटेनबर्ग कौन था, मुद्रण क्रांति में उनका योगदान बताइए। तो दोस्तों इसका आंसर है गुटेनबर्ग के पिता व्यापारी थे। वह खेती की एक बड़ी रियासत में पल बढ़कर बड़ा हुआ। वह बचपन से ही तेल और जैतून पेरने की मशीनें देखता आया था। बाद में उसने पत्थर पर पॉलिश करने की काली कला सीखी, फिर सुनारी और अंत में उसने शीशे को इच्छित आकृतियों में गढ़ने में महारत हासिल कर ली। अपने ज्ञान और अनुभव का उपयोग उसने अपने नए आविष्कार में किया। जैतून प्रेस ही प्रिंटिंग प्रेस का मॉडल या आदर्श बना और सांचे का उपयोग अक्षरों की धातुई आकृतियों को गढ़ने के लिए किया गया। गुटेनबर्ग ने 1448 तक अपना यह यंत्र बना लिया था। उसने पहली किताब छापी, यह बाइबल थी। लगभग 180 प्राप्तियां बनाने में उसे तीन साल लगे, जो उस समय के हिसाब से काफ़ी था। तो दोस्तों जी गुटेनबर्ग ने छापे खाने का आविष्कार किया था और सर्वप्रथम इसने 1448 में बनाया था। और इसने सर्वप्रथम कौन सी पुस्तक छापी उस छापे खाने से? तो इसने बाइबल पुस्तक छापी थी और इसने तीन साल में 180 प्राप्तियां छाप दी थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है वर्नाकुलर या देसी प्रेस एक्ट क्या था?
तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर देखिए ध्यान से इधर है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद प्रेस की स्वतंत्रता के प्रति रवैया बदल गया। क्रुद्ध अंग्रेजों ने देसी प्रेस का मुंह बंद करने की मांग की। जैसे जैसे भाषाई समाचार पत्र राष्ट्रवाद के समर्थन में मुखर होते गए, वैसे वैसे औपनिवेशिक सरकार में कड़े नियंत्रण के प्रस्ताव पर बहस तेज होने लगी। आयरिश प्रेस कानून की तर्ज पर अठारह सौ अठहत्तर में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट लागू कर दिया गया। इसे सरकार को भाषाई प्रेस में छपी रिपोर्ट और संपादकीय को सेंसर करने का व्यापक अधिकार मिल गया। नंबर तीन, आप इसके दो पॉइंट याद कर सकते हो, चाहो तो मैंने आपको चार, तीन और चार भी बता देता हूँ, इसको आप लिख लीजिए, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अगर दो नंबर में आता है तो आप इसके दो पॉइंट लिख देना। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, यूरोप में मुद्रण के आगमन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो दोस्तों इसका आंसर है यूरोप में मुद्रण का आगमन निम्न बिंदुओं से था। नंबर एक, सदियों तक चीन से रेशम और मसाले रेशम मार्ग से यूरोप आते जा आते रहे थे। ग्यारहवीं सदी में चीनी कागज भी उसी रास्ते से वहां पहुंचा। कागज ने कातिबों और या मुंशियों द्वारा सावधानीपूर्वक लिखी गई पांडुलिपियों के उत्पादन को संभव बनाया। बारह सौ पंचानवे में मार्को पोलो नामक महान खोजी यात्री चीन में काफ़ी साल तक खोज करने के बाद इटली वापस लौटा। चीन के पास वुड ब्लॉक यानी कि काठ की तख्ती वाली छपाई की तकनीक पहले से मौजूद थी। मार्को पोलो यह ज्ञान अपने साथ लेकर लौटा। इतालवी भी तख्ती की छपाई से किताबें निकालने लगे और यह तकनीक बाकी यूरोप में फैल गई। नंबर तीन है, किताबों की मांग बढ़ने के साथ साथ यूरोप पर यूरोप भर के पुस्तक विक्रेता विभिन्न देशों में निर्यात करने लगे। अलग अलग जगहों पर पुस्तक मेले लगने लगे। बढ़ती मांग की आपूर्ति के लिए हस्तलिखित पांडुलिपियां के उत्पादन के भी, भी नए तरीके सोचे गए। किताबों की अबाध बढ़ती मांग हस्तलिखित पांडुलिपियों से पूरी नहीं होने वाली थी। नकल उतारना बेहद खर्चीला, समय साध्य और श्रम साध्य कार्य था। पांडुलिपियां अक्सर नाजुक होती थीं, उनके लाने लाने ले जाने रख रखाव में तमाम कठिनाइयाँ थीं, इसलिए उनका सर्कुलेशन सीमित रहा। तो किताबों की बढ़ती मांग के चलते वुड ब्लॉक प्रिंटिंग यानी कि तख्ती की छपाई उत्तरोत्तर लोकप्रिय होती गई। पंद्रहवीं सदी की शुरुआत तक यूरोप में बड़े पैमाने पर तख्ती की छपाई का प्रयोग करके कपड़े, ताश के पत्ते और छोटी छोटी टिप्पणियों के साथ धार्मिक चित्र छापे जा रहे थे। तो दोस्तों इसके आप चाहो तो तीन या चार पॉइंट कर सकते हो, मैंने आपको चार पॉइंट बता दिए, आप दो पॉइंट लिख लोगे तो भी आपको पूरे नंबर मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर चालीस है, अल्प बेरोजगारी क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर है अल्प बेरोजगारी प्रत्येक व्यक्ति कुछ कार्य कर रहा है परंतु किसी को भी पूर्ण रोजगार प्राप्त नहीं है। यह अल्प बेरोजगारी की स्थिति है जहां लोग प्रत्यक्ष रूप से कार्य कर रहे हैं लेकिन अपनी क्षमता से काम कम करते हैं, यानी कि कम काम करते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, अल्प बेरोजगारी कहते हैं। यानी कि कहें तो अगर दिन भर जैसे मान लो आप एक बारह घंटे काम कर सकते हो लेकिन आपको चार घंटे ही काम मिलता है तो वो अल्प बेरोजगारी कहलाएगी। दोस्तों यहीं आप एक क्वेश्चन और पढ़ लेना, सेवा क्षेत्र क्या है? तो तृतीयक क्षेत्र की गतिविधियों से वस्तुओं के स्थान पर सेवाओं का सृजन होता है, अतः इसे सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, अर्थव्यवस्था के प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र को समझाइए। तो दोस्तों इसका प्राथमिक क्षेत्र प्राकृतिक संसाधनों पर प्रत्यक्ष रूप से आधारित गतिविधियों को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है। उदाहरण के लिए कृषि को लिया जा सकता है। फसलों के उत्पादन के लिए मुख्यतः प्राकृतिक कारकों जैसे मृदा, वर्षा, सूर्य का प्रकाश, वायु आदि पर निर्भर रहना पड़ता है। अतः कृषि उपज एक प्राकृतिक उत्पाद है। इसी प्रकार वन, पशुपालन, खनिज आदि को भी प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत लिया जाता है। अब आता है द्वितीयक क्षेत्र। तो इस क्षेत्र की गतिविधियों के अंतर्गत प्राकृतिक उत्पादों को विनिर्माण प्रणाली के माध्यम से अन्य रूपों में परावर्तित परिवर्तित किया जाता है। उदाहरण के लोहे से मशीन बनाना या कपास से कपड़ा बनाना आदि। यह प्राथमिक क्षेत्र गतिविधियों के बाद अगला कदम है। इस क्षेत्र में वस्तुएं सीधे प्रकृति से उत्पादित नहीं होती हैं, वरन उन्हें मानवीय क्रियाओं के द्वारा निर्मित किया जाता है। ये क्रियाएं किसी कारखाने या घर में हो सकती हैं। चूँकि यह क्षेत्र क्रमशः संबंधित विभिन्न प्रकार के उद्योगों से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसे औद्योगिक क्षेत्र भी कहा जाता है। अब आता है तृतीयक क्षेत्र। तो सेवा क्षेत्र या तृतीयक क्षेत्र की गतिविधियां प्राथमिक एवं द्वितीयक क्षेत्र से भिन्न होती हैं। सेवा क्षेत्र की गतिविधियां स्वतः वस्तुओं का उत्पादन नहीं करती, वरन उत्पादन प्रक्रिया में सहयोग करती हैं। उदाहरणार्थ प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्रों द्वारा उत्पादित वस्तुओं को थोक एवं फुटकर बाजारों में बेचने के लिए रेल या ट्रक द्वारा परिवहन करने की आवश्यकता पड़ती है। उद्योगों से बने हुए माल को रखने के लिए गोदामों की आवश्यकता होती है। प्राथमिक एवं द्वितीयक क्षेत्र में उत्पादन करने के लिए बैंकों से ऋण लेने की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार परिवहन, भंडारण, संचार, बैंक, व्यापार आदि से संबंधित गतिविधियां तृतीयक क्षेत्र में आती हैं। तो तृतीयक क्षेत्र में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? परिवहन, भंडारण, संचार, संचार बोलें तो कम्युनिकेशन यानी कि मोबाइल फ़ोन, टेलीफोन वगैरह आदि, बैंक, व्यापार आदि। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मनरेगा 2005 के उद्देश्यों की व्याख्या कीजिए। तो इसका आंसर है मनरेगा भारत के लगभग 625 जिलों में काम का अधिकार लागू करने के लिए एक कानून बनाया। इसे महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 कहते हैं। इस अधिनियम की प्रमुख बातें इस प्रकार हैं। नंबर एक, यह अधिनियम केवल एक कार्यक्रम ही नहीं है, अपितु एक कानून है जिसके अंतर्गत रोजगार हासिल करने की कानूनी गारंटी दी गई है। नंबर दो, इसके नियोजन तथा क्रियान्वयन में पंचायती राज संस्थाओं की महत्वपूर्ण भूमिका होगी। नंबर तीन, इसका प्रमुख उद्देश्य हर वर्ष प्रत्येक ग्रामीण एवं शहरी गरीब तथा निम्न वर्ग के परिवार के एक वयस्क व्यक्ति को कम से कम सौ दिन रोजगार उपलब्ध कराना होगा। बाकी चार पॉइंट और पांचवा पॉइंट जो दे रखा है आप इसको पढ़ सकते हैं।
अगला क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, खुली बेरोजगारी तथा प्रच्छन्न बेरोजगारी को समझाइए। तो देखिए इसका आंसर अंतर फॉर्म में दिया हुआ है। आप एक जे खुली बेरोजगारी और जे प्रच्छन्न बेरोजगारी, इन दोनों को पढ़ सकते हैं, दोनों का आंसर। देखिए जब व्यक्ति कार्य करने के योग्य है और वे कार्य करना चाहते हैं लेकिन उनको कार्य नहीं मिलता है तो ऐसी स्थिति को खुली बेरोजगारी कहते हैं। भारत में इस प्रकार की बेरोजगारी व्याप्त है। यहाँ लाखों व्यक्ति ऐसे हैं जो शिक्षित हैं, तकनीकी योग्यता प्राप्त है, लेकिन कार्य के अवसर नहीं मिल रहे हैं। और प्रच्छन्न बेरोजगारी क्या होती है? बेरोजगारी का यह स्वरूप प्रत्यक्ष रूप से दिखाई नहीं देता, यह छिपा रहता है। भारत में इस प्रकार की बेरोजगारी कृषि में पाई जाती है जिसमें आवश्यकता से अधिक व्यक्ति लगे हुए हैं। दोस्तों क्या होता है कि खेती में क्या होता है कि अगर वही काम एक व्यक्ति भी कर लेता है, वो वही काम में घर के सारे लोग लगे रहते हैं। तो जो एक व्यक्ति का कार्य सभी लोग करते हैं उसी को हम प्रच्छन्न बेरोजगारी कहते हैं, यानी कि ज़रूरत कम लोगों की है लेकिन उसमें ज़्यादा लोग लगे हुए हैं। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों से क्या आशय है, दो कंपनियों के नाम लिखिए। तो दोस्तों इसका आंसर है, एक बहुराष्ट्रीय कंपनी वह है जो एक से अधिक राष्ट्रों में उत्पादित करती है। ये कंपनियां बड़े पैमाने पर उत्पादन करती हैं और उत्पादित वस्तुओं को अनेक राष्ट्रों में बेचती हैं। अब उदाहरण की बात आए तो जैसे कि हम कह सकते हैं टाटा, जैसे कि हम कह सकते हैं रिलायंस, है ना, और नेक्स्ट है अडानी, और आप और, और भी लिख सकते हैं जैसे महिंद्रा हो गया, है ना। ये ऐसी कंपनियां हैं जो दो या दो से अधिक राष्ट्रों में काम करती हैं, ये भारतीय कंपनियां। और अगर बात करें तो जैसे गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, है ना, सैमसंग हो गया, ये ऐसी कंपनियां हैं जो बहुत सारे राष्ट्रों में काम करती हैं। तो आप इन कंपनियों को आराम से लिख सकते हैं। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विदेशी व्यापार क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर है, विदेशी व्यापार से आशय दो या दो से अधिक पृथक सत्ताधारी राष्ट्रों के बीच वस्तुओं और सेवाओं के विनिमय से है। यदि क्रेता और विक्रेता अलग अलग सत्ताधारी देशों में रहते हैं तो उनके बीच हुआ क्रय विक्रय विदेशी व्यापार कहलाता है। इस प्रकार विदेशी व्यापार में वस्तुएं एक देश की सीमाओं को पार करके दूसरे देश की सीमाओं में प्रवेश करती हैं। उदाहरण के लिए बांग्लादेश तथा भारत के बीच होने वाला व्यापार विदेशी व्यापार कहलाएगा। विदेशी व्यापार तीन प्रकार का होता है। पहला आयात व्यापार, यानी कि आयात व्यापार से आशय दूसरे राष्ट्रों से माल अपने देश में मंगवाने से। निर्यात व्यापार होता है, व्याप-, निर्यात व्यापार से आशय अपने देश से विदेशों को माल भेजे जाने से। और निर्यात हेतु आयात, जब वस्तुएं किसी एक देश में दूसरे देश से स्थानीय उपयोग के लिए आयात नहीं की गई हो वरन वह किसी अन्य देश को निर्यात करने के उद्देश्य से आयात की गई हो, तो ऐसे व्यापार को निर्यात हेतु आयात कहते हैं। दोस्तों इसमें क्या होता है, जैसे मान लो अपन, अपन कोई चीज़ का, कोई वस्तु मंगाते हैं किसी दूसरे देश से और उसको अपने देश के जरिए किसी दूसरे देश को भेज दिया। मान लो अपन ने कोई अमेरिका से वस्तु मंगाई और अमेरिका से वो भारत आती है और भारत से डायरेक्ट अपन बांग्लादेश को भेज दें, तो ये क्या हो गया, आयात हेतु निर्यात कहलाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, विदेशी व्यापार क्या है? सॉरी, इसको कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छियालीस है, वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर है दोस्तों, वैश्वीकरण का शाब्दिक अर्थ अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत करने से लगाया जाता है। इसमें प्रत्येक राष्ट्र का अन्य राष्ट्रों के साथ वस्तु, सेवा, पूंजी एवं बौद्धिक संपदा का अप्रतिबंधित यानी कि अप्रतिबंधित आदान प्रदान होता है। यह वस्तु वस्तुतः खुली अर्थव्यवस्था की विचारधारा पर आधारित है, जिसमें विश्व के विभिन्न राष्ट्रों के मध्य व्यापारिक दृष्टिकोण से सार्वजनिक सीमाओं को अधिक महत्व नहीं दिया जाता है, बल्कि व्यापारिक लेन देन या तो स्वतंत्र रूप से या सीमित नियंत्रण के अधीन चलते रहते हैं। अतः यह कहा जा सकता है कि वैश्वीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत सभी व्यापारिक क्रियाओं का अंतर्राष्ट्रीयकरण हो जाता है और वे एक इकाई के रूप में कार्य करने लगती हैं। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में चीनी खिलौने के व्यापार पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो दोस्तों इसका आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा, इसको अच्छे से कर लेना। व्या, व्यापार के कारण चीनी खिलौने भारत के बाजारों में आए। भारतीय और चीनी खिलौनों की प्रतिस्पर्धा में चीनी खिलौने बेहतर साबित हुए। भारतीय खरीदारों के समक्ष कम कीमत पर खिलौने के अपेक्षाकृत अधिक विकल्प हैं, जिससे चीन के खिलौना निर्माताओं को अपना व्यवसाय फैलाने के लिए अवसर प्राप्त होता है। इसके विपरीत भारतीय खिलौना निर्माताओं को हानि होती है क्योंकि उनके खिलौने कम बिकते हैं। एक वर्ष में ही खिलौने की सत्तर से अस्सी प्रतिशत दुकानों में भारतीय खिलौनों का स्थान चीनी खिलौनों ने ले लिया है। और हमारा अंतिम क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डब्ल्यू टी ओ यानी कि विश्व व्यापार संगठन, इसका मतलब क्या होगा? डब्ल्यू डब्ल्यू से वर्ल्ड, टी से ट्रेड, ओ से ऑर्गेनाइजेशन। इसी को हिंदी में कहते हैं विश्व व्यापार संगठन या इंग्लिश में कहते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। एक ऐसा संगठन है जिसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना है। विकसित राष्ट्रों की पहल पर शुरू किया गया विश्व व्यापार संगठन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित नियमों को निर्धारित करता है और यह देखता है कि इन नियमों का पालन हो। वर्तमान में विश्व के लगभग एक सौ चौंसठ देश विश्व व्यापार संगठन के सदस्य हैं। तो दो नंबर में आता है, आप इतना इसको लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा। और अगर आप ज़्यादा लिखना चाहते हो तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिए, पूरा पढ़ लीजिए। आप पूरा लिखोगे तो भी बेहतर रहेगा, अच्छे नंबर मिलेंगे। और अगर आप यहाँ तक भी लिखते हो तो आपके नंबर नहीं कटेंगे, क्योंकि दो नंबर में इतना ही लिखा जाता है। दोस्तों ये हमारे दो दो नंबर वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज खत्म हो चुकी है। अब इसके बाद हम इम्पोर्टेंट जो हमारे जो ओटी होती हैं, बहुविकल्पीय खालिस्तान, सभी मैं बता दूंगा कितने पार्ट, कौन से पार्ट में से कितने नंबर का आना है, तो उस वाली वीडियो भी जल्दी से जल्दी लेकर आऊँगा मैं। जब तक आप इनको अच्छे से याद कर लीजिए और हाँ, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना, है ना। चलिए धन्यवाद।